आईए सुनते हैं मुंसी प्रेम चन जी की कहानी बेटों वाली विद्वा पंडित अयोध्यानात का दिहान थुआ तो सब ने कहा इसवर आदमी को ऐसी ही मौद दे चार जवान बेटे थे एक लड़की चारो लड़कों के विवा हो चुके थे केवल लड़की कमारी थी संपत्ती भी काफी छोड़ी एक पका मकान दो बगीचे कई हजार के गहने और बीस हजान नगत विद्वा फूल मती को वह सोग तो हुआ और कई दिन तक वह बेहाल रही लेकिन जवान बेटों को सामने देखकर उसे धाड़स हुआ चारो लड़के एक से एक सुषील चारो बहुएं एक से एक बढ़कर आग्या काड़नी जब रात को लेटती तो चारो बारी बारी से उसके पाउं दबाती वह इसनान करके उठती तो उसकी साड़ी छांटती सारा घर उसके इसारे पर चलता था बड़ा लड़का कामता एक दफ्तर में पचास रुपए पर नोकर था छोटा उमाना डाक्टरी पास कर चुका था और कहीं औस धाले खोलने की फिक्र में था तीतरा दियानात बी ए में फेल हो गया था और पत्रिकाओं में लेख लेख कर कुछ न कुछ कमा लेता था चौथा सीतानात चारों में सबसे कुसागर और होनहार था और अब की साल भी ये पर्थम स्रेणी में पास करके में की तैयारी में लगा हुआ था किसी लड़के में वे दुर्वेशन वे चहलापन वे लुगाउपन न था जो माता पिता को जलाता और कुल मर्यादा को डुबाता है फूल मती घर की मालकिन थी गोंकी कुझियां बड़ी बहु के पास रहती थी बुढ़िया में वे अधिकार प्रेम न था जो वरिद जनों को कटू और कलासील बना दिया करता है किन्तु उसकी इच्चा के बिना कोई बालक मिठाई तक न मांग सकता था संध्या हो गई थी पंडित को मरे आज 12.5 दिन था कलते रही है ब्रम बोज होगा विरादरी के लोग निमंत्रित होंगे उसी की तयारिया हो रही थी फूल मत्य अपनी कोट्री में बैठी देख रही थी कि पल्लेदार बोरे में आटा लाकर रख रहे थे घी के टीन आ रहे थे साख भाजी के टोकरे सक्कर की बोरियां दई के मटके चले आ रहे हैं महा पात्र के लिए दान की चीजें लाई गई, बरतन, कपड़े, पलंग, बिचावन, छाते, जूते, छड़ियां, लालटेन, आदी किंतु फूल मती को कोई चीज नहीं दिखाई गई, नियमा नुसार ये सब सामान उसके पास आने चाहिए थे, वे परतेक वस्तू को देख नहीं समझी गई, अच्छा वे आटा तीन ही बोरी क्यों आया, उसने तो पांच बोरों के लिए कहा था, घी भी पांच ही कनस्तर है, उसने तो दस कनस्तर महँआए थे, इसी तरह साथ भाजी, सक्कर, दही आदी में भी कमी की गई होगी, किसने उसके हुक में हस्त छेप कि जब उसने एक बात तैक कर दी, तब किसे उसको घटाने बढ़ाने का इधिकार है, आज चालिस वरसों से घर के परते एक मामले में फूल मती की बात सर मानित थी, उसने सो कहा तो सो खर्च किये गए, एक कहा तो एक, किसी ने मीन मेक न की, यहां तक की पंडित आयोध्याना आद भी उसकी इच्छा के विरूद कुछ न करते थे, पर आज उसकी आखों के सामने परतक्स रूप से उसके हुक्म क्यों पे अक्चा की जा रही है, इसे वह क्यों कर सोईकार कर सकती, कुछ देर तक तो वह जब किये बैठी रही, पर अंत में न रहा गया, सुवायत सासन उसका सोभाव हो गया था, वह क्रोद में भरी हुई आई, और कामतानाच से बोली, क्या आटा तीन ही बोरे लाए, मैंने तो पांच बोरे के लिए कहा था, और घी भी पांच ही टीन मंगवाया, तुम्हें याद है, मैंने दस कनस्तर कहा था, किफायत को मैं बुरा नहीं सम एक मिनट तो विद्रोई भाव से खड़ा रहा, फिर बोला, हम लोगों की सला तीन ही बोरी की हुई, और तीन बोरे के लिए पांच तीन घी काफी था, इसी हिसाब से और चीजों भी कम कर दी गई हैं, फूल मती उग्र होकर बोली, किसकी राय से आटा कम किया गया, हम खुल मती हका बका होकर उसका मुँ ताकने लगी, इस वाक्य का आज से उसकी समझ में ना आया, अपना हानी लाप, अपने घर में हानी लाप की जिम्मेदार वै आप है, दूसरों को चाहे, वे उसके पेट के जन में पुत्र की क्यों नहो, उसके कामों में हस्चेप करने का क्या दिकार, यह लॉनला तो धिटाई से जबाब दे रहा है, मानो घर उसी का है, उसी ने मर मर कर गरस्ती जोड़ी है, मैं तो गैर हूँ, जिरा इसकी हैकडी तो देखो, उसने तम तमाय हुए मुख से कहा, मेरे हानी लाप के जिम्मेदार तुम नहीं हो, मुझे अक्तिय विचार है, जो चीज समझूँ वे करूँ, अभी जाकर दो बोरे आटा और पांस तिन घी और लाओ, और आगे के लिए खबरदार जो किसी ने मेरी बात काटी, अपने विचार से उसने काफी तमभी कर दी थी, साइद इतनी कठोड़ता अनावश्यक थी, उसे अपनी उग मालूम होता कि इस काम में मैं किफायत पसंद न करूंगी, तो कभी इने मेरी उपेख्चा करने का साहस न होता, यद पी कामतानाथ अब भी उसी जगह खड़ा था, और उसकी भाव भंगिमा से ऐसा ग्यात होता था, कि इस आग्यां का पालन करने के लिए वह बहुत किन्त होकर अपनी कोटरी में चली गई, इतनी तंबीह पर भी किसी को उसकी अवग्यां करने की सामर्त हो सकती है, इसकी संभावना का ध्यान भी उसे न आया, पर जियों जो समय बीतने लगा, उस पर यह हकीकत खुलने लगी, कि इस घर में अब उसकी वया हैसियत नहीं रह कर रख रही थी, कोई भी उससे पूछने नहीं आता, विरादरी के लोग भी जो कुछ पूछते हैं कामतानात से या बड़ी बहु से, कामतानात कहां का बड़ा इंतजामकार है, रात दिन भंग पिये पड़ा रहता है, किसी तरह रोध होकर दफ्तर चला जाता है, उसमें भी महिने में पंद्रह नागों से कम नहीं होते, वह तो कहो, साहब पंडित जी का लिहाज करता है, नहीं अब तक कभी का निकाल देता, और बड़ी बहु, जैसी फूअड अवरत भला इन बातों को क्या समझेगी, अपने कपड़े लत्ते तक तो जतन से रख नहीं सकती, चली है गिरस्ती चलाने, भद्ध होगी और क्या, सब मिलकर कुल की ना कटवाएंगे, वक्त पर कोई न कोई चीज कम हो जाएगी, इन कामों के लिए बड़ा अनभव चाहिए, कोई चीज तो इतनी ज्यादा बन जाएगी, कि मारी मारी फिरेगी, कोई चीज इतनी कम किसी पर नहीं, आखिर इन सबों को होग क्या गया, अच्छा बहु तिजोरी क्यों खोल रही है, वह मेरी आग्यां के बिना तिजोरी खोलने वाली कौन होती है, कुझी उसके पास है अवश्य, लेकिन जब तक मैं रुपए नहीं निकलवाऊं, तिजोरी नहीं खोलती, बोली, तुझी रही क्यों खोलती हो, बहु, मैंने तो खोलने को नहीं कहा, बड़ी बहु ने निसंकोज भाव से उत्तर दिया, बजार से सामान आया है, तो दाम न दिया जाएगा, कौन चीज किस भाव से आई है, और कितनी आई है, यह मुझे कुछ नहीं मालुम, जब त मुझे हुक मिला, रुपए लाकर दे दो, रुपए लिये जाती हूँ, फून मती खून का घून पीकर रह गई, इस वगड़ने का आउसर न था, घर में महमान इस्त्री पुरुष भरे हुए थे, अगर इस वगड़ उसने लड़कों को डाटा, तो लोग यही कहेंगे कि इनके घर में पंडित जी के मरते ही फूट पड़ गई, दिल पर पत्थर रखकर फिर अपनी कोठरी में चली आई, जब महमान विदा हो जाएंगे, तब वह एक-एक की खबर लेगी, तब देखेगी कौन उसके सामने आता है और क्या कहता है, इनकी सारी चोकड़ी भुला किन्तु कोठरी के एकांत में भीवर निश्चिंत न बैठी थी, सारी प्रिस्तिती को गिद द्रिष्टी से देख रही थी, कहां सतकार का कौन सा नियम भंग होता है, कहां मर्यादाओं की उप्यक्षा की जाती है, भोजारंब हो गया, सारी विरादरी एक साथ पंगतों में बैठा दी गई, आंगन में मुश्किल से 200 आदमी बैठ सकते थे, ये 500 आदमी इतनी सी जगह में कैसे बैठ जाएंगे, क्या आदमी के उपर आदमी बिठाए जाएंगे, दो पंगतों में लोग बिठाए जाते तो क्या बुराई हो जाती, यही तो होता कि 12 बजे की जगह बोज दो बजे समात होता, मगर यहां तो सब को सोने की जल्दी पड़ी हुई है, किसी तरह ये बला सिर से टले और चैन से सोएं, लोग कितने सट कर बैठे हुए हैं, किसी को हिलने की भी जगह नहीं, पतल एक पर एक रखे हुए हैं, पूरियां ठंडी हो गई, लोग गरम गरम मांग रहे हैं, मैदे की पूरियां ठंडी होकर चिम्री हो जाती हैं, इन्हें कौन खाएगा, रसोईये को कड़ाओ पर से ना जाने के उठा दिया गया, यही सब बातें ना कटाने की हैं, सहसा सोर मचा, तरकारियों में नमक नहीं, बड़ी बहु जल्दी जल्दी नम पीषने लगी, फूल मती करोत के मारे ओंट चबा रही थी, पर इस अवसर पर मूर न खोल सकती थी, बारीक नमक पिषा और पतलों पर डाला गया, इतने में फिर सोर मचा, पानी गरम है, ठंडा पानी लाओ, ठंडे पानी का कोई परबंद नहीं था, बरब भी न मंग आई चलता तो लड़कों का मूँ नोच लेती, ऐसी छीचा लेदर उसके घर में कभी न होई थी, उस पर सब मालिक बनने के लिए मरते हैं, बरब जैसी जरूरी चीज मंगवाने की भी किसी को सुधी न थी, सुधी कहां से रहे, जब किसी को गप लड़ाने से फुरसत मिले, महम अरे लोग पंगत से उठे जा रहे हैं, क्या मामला है, फूल मती उदा सीन न रह सकी, कोटरी से निकल कर बरामदे में आई, और कामता नाच से पूछा क्या बात हो गई लला, लोग उठे क्यों जा रहे हैं, कामता ने कोई जबाब न दिया, वहां से खिसक गया, फूल मती जुंजला कर रह गई, सासा कहारिन मिल गई, फूल मती ने उचसे भी वही परसंद किया, मालूम हुआ किसी के सोर्बे में मरी हुई चुया निकल आई, फूल मती चित लिखिस सी वही खड़ी रह गई, भीतर ऐसा उबाल उठा कि दिवार से सिर्ट टकरा ले, अभागे भो कोज का परबंद करने चले थे, इस फूरफन की भी कोई हद है, कितने आदमियों का धर्म सत्यानास हो गया, फिर पंगत क्यों न उठ जाए, आँखों से देख कर अपना धर्म कौन गवाएगा, हाँ, सारा किया धरा मिट्टी में मिल गया, सैक्डों रुपे पर पानी फिर रहा था, बड़ी बहु अपनी देवरानियों पर बिगड रही थी, देवरानियां सारा दोस कुमुत के सीड डालती थी, कुमुत खड़ी रो रही थी, उसी वक्त फूल मती जहलाई हुई आकर बोली, मुँ में कालिक लगी की नहीं, या अभी कुछ कसर बाकी है, डूम मरो सब के सब जाकर चुलू भर पानी में, सहर में कहीं मुद दिखाने लाइक भी नहीं रहे, किसी लड़के ने जबाब न दिया, फूल मती और भी परचंड होकर बोली, तुम लोगों को क्या, किसी को सरम हया तो है नहीं, आत्मा तो उसकी रो रही है, जिनों ने अपनी जिन तानात कुछ देर तक तो चुप चाप खड़ा सुनता रहा, आखिर जुंजला कर बोला, अच्छा, अब चुप रहो अम्मा, भूल हुई, हम सब मानते हैं, बड़ी भेंकर भूल हुई, लेकिन क्या अब उसके लिए, घर के प्राणियों को हलाल कर डालोगी, सभी से भूल था कि देख कर तरकारी कड़ाओं में डालती, तोकरी उठा कर कड़ाओं में डाल दी, इसमें हमारा क्या दोस्ट, कामतानात ने पतनी को डाटा, इसमें ना कुमत का कसूर है, ना तुम्हारा, ना मेरा, संयोग की बात है, बदनामी भाग्य में लिखीती वह हुई, इतने बड़े भोज में एक एक मुठी तरकारी कड़ाओं में नहीं डाली जाती तोकरे के टोकरे उडेल दिये जाते हैं कभी कभी ऐसी दुरगटना हो ही जाती है पर इसमें कैसी जग हसाई और कैसी ना कटाई तुम खाम खा जले पर नमक खिड़कती हो फोल मती ने दात पीस कर कह सर्माते तो नहीं उल्टे और बेहयाई की बाते करते हो। कामता नेनी संग कोच होकर कहा सर्माओं क्यों किसी की चोरी की है चीनी में चीटे और आटे में घुन यह नहीं देखे जाते। पहले हमारी निगाह ने पड़ी बस यही बात बिगड़ गई। नहीं चुपके से चुईया निकाल कर फैंक देते, किसी को खबर तक न होती, फूल मती ने चकित हो कर कहा, क्या कहता है, मरी चुईया खिला कर सबका धर्म बिगार देता, कामता हसकर बोला, क्या पुराने जमानी की बातने करती हो, अम्मा, इन बातों से धर्म नहीं जाता, या धर्मात्मा पूल मती को ऐसा परतीत हुआ, कि अपरले आने में बहुत देर नहीं है, जब पढ़े लिखे आदमियों के मन में, ऐसे अधार्मिक भावाने लगे, तो फिर धर्म की भगवान ही रक्षा करें, अपना सा मूल लेकर चली गई, दो महीने गुजर गए हैं, रात का समय है, च पामतानात ने मसनद पर टेक लगाते हुए कहा, दादा की बात दादा के साथ कई, मुरारी पंडित विद्वान भी हैं, और कुलीन भी होंगे, लेकिन जो आदमी अपनी विद्या और कुलीनता को रुपेयों पर बेचे वह नीच है, ऐसे नीच आदमी के लड़के से हम पर विवा सिंत में भी न करेंगे, पाँच हजार दहेज तो दूर की बात है, उसे बताओ धता और किसी दूसरे वर की तलास करो, हमारे पास कुल बीस हजार ही तो हैं, एक एक हिस्से में पाँच पाँच हजार आते हैं पांच हजार दहेज में दे दें और पांच हजार नेग नेच्छावर बाजे गाजे में उड़ा दें तो फिर हमारी तो बधिया ही बैठ जाएगी उमानात बोले मुझे अपना उस्धाले खोलने के लिए कम से कम पांच हजार की जरूरत है मैं अपने हिस्से में से एक पाई भी नहीं दे सकता फिर खोलते ही आमदनी तो होगी नहीं कम से कम साल बर घर से खाना पड़ेगा द्यानात एक समाचार पत्र देख रहे थे आखों से एनक उतारते होए बोले मेरा विचार भी एक पत्र निकालने का है प्रेस और पत्र में कम से कम दस हजार का कैपिटल चाहिए पांच हजार मेरे रहेंगे तो कोई न कोई साजेदार पांच हजार का मिल जाएगा पत्रों में लेख लिख कर मेरा निर्वाह नहीं हो सकता कामतानात ने सिर हिलाते होए कहा अजी राम भजो, सेंत में कोई लेक छापता नहीं, रुपए कौन दिये देता है, द्यारनाथ ने परतिवात किया, नहीं, यह बात तो नहीं है, मैं तो कहीं भी बिना पेशगी पुरुसकार लिए नहीं लिखता, कामता ने जैसे अपने सब्द वापिस लिए, तुम्हारी बात मैं नहीं कहता, भाई, तुम तो थोड़ा बहुत मार लेते हो, लेकिन सबको नहीं मिलता, बड़ी बहु ने सद्धा भाव से कहा, कन्या भाग्यवान हो, तो दरिद्ध घर में भी सुखी रह सकती है, भागी हो, तो राजा के घर में भी रोएगी, यह सब नसीबों का खेल है, कामतानाथ ने इस तरी की और प्रसंचा भाव से देखा, फिर इसी साल हमें सीता का विवाह भी करना है, सीतानाथ सबसे छोटा था, सिर जुकाए भाईयों की स्वार्थ भरी बातने सुन-सुन कर कुछ कहने के लिए उताबला हो रहा था, अपना नाम सुनते ही बो देश को इस समय बालकों की जरूरत नहीं, काम करने वालों की जरूरत है, मेरे हिस्चे के रूपए आप कुमुत के विवाह में खर्च कर दें, सारी बातें तैव हो जाने के बाद, यह उचित नहीं कि पंडित मुरादी लाल से संबन तोड लिया जाए, उमा ने तिवर दस हजार कहां से आएंगे, सीता ने डरते हुए कहा, मैं तो अपने हिस्चे के रूपए देने को कहता हूँ, और सेस, मुरादी लाल से कहा जाए कि दहेज में कुछ कमी कर दें, वह इतने स्वार्थी नहीं हैं कि इस अफसर पर कुछ बल खाने को तयार न हो जाएं, अगर वर तीन हजार में संतुष्ट हो जाएं, तो पांच हजार में विवा हो सकता है, उमा ने कामतानास से कहा, सुनते हैं भाई साहब, इनकी बातें, दयानात बोल उठे, तो इसमें आप लोगों का क्या नुक्सान है, ये अपने रुपए दे रहे हैं, खर्च कीजिए, मुरा सरकार से वजीफा पाते ही हैं, पास होने पर कहीं न कहीं जगा मिल जाएगी, हम लोगों की हालत तो ऐसी नहीं, कामतानास ने दूर दरसिता का परचे दिया, नुक्सान की एक ही कही, हम में से एक को कष्ट हो, तो क्या और लोग बैठे देखेंगे, ये अभी लड़के हैं इन्हें क्या मालूम समय पर एक रुपया एक लाग का काम करता है, कौन जानता है, कल इन्हें विलाए जाकर पढ़ने के लिए सरकारी वजीफा मिल जाए, या सिविल सर्विस में आ जाएं, उस वक्त सफर की तैयारियों में चार पांच हजार लग जाएंगे, तब किसके सा आमने हाद फैलाते फिरेंगे, मैं यह नहीं चाहता कि धहिज के पीछे इनकी जिंदगी नश्ट हो जाए, इस तरक ने सीतानात को भी तोड़ लिया, सकुष्ता हुआ बोला, हाँ यदि ऐसा हुआ, तो बेसक मुझे रुपे की जरूरत होगी, क्या ऐसा होना असंबव है, असंबव तो मैं नहीं समझता, लेकिन कठे नवस्य है, वजीपे उन्हें मिलते हैं, जिनके पास सिफारसें होती हैं, मुझे कौन पूछता है, कभी कभी सिफारसें धरी रह जाती हैं, और बिना सिफारस वाले बाजी मार ले जाते हैं, तो आप जैसा उचित समझे, मुझ भाईया, जैसा तुम्हारी भावी ने कहा, यह नसीबों का खेल है, मैं तो चाहता हूं कि मुरारी लाल को जवाब दे दिया जाए, और कोई ऐसा वर्क हो जाए, जो थोड़े में राजी हो जाए, इस विवाव में, मैं एक हजार से ज़्यादा खर्च नहीं कर सकता, पंड से भी तो पूछ लेना चाहिए, कामतानात को इसकी कोई जरूरत न मालूम हुई, बोले उनकी तो जैसे बुद्धी ही भरष्ट हो गई है, वही पुराने युक की बातें, मुरारी लाल के नाम पर उधार खाये बैठी हैं, यह नहीं समस्ती की वाजमाना नहीं रहा, उनको तो बस कुमुद, मुरारी पंडित के घर जाए, चाहे हम लोग तबाह हो जाएं, उमाने एक संका उपस्तित की, अम्मा अपने सब गहने कुमुद को दे देंगी, देख लीजिएगा, कामतानात का, स्वातनिती से विद्रो न कर सका, बोले गहनों पर उनका पूरा इदिका या उनका इस्त्री धन है, जिसे चाहें दे सकती हैं, उमाने कहा, इस्त्री धन है तो क्या, वे उसे लुटा देंगी, आकिर वे भी तो दादा ही की कमाई है, किसी की कमाई हो, इस्त्री धन पर उनका इदिकार है, ये कानूनी गोरक धन्दे हैं, बीस हजार में तो चार हिस सेदार हों और दस हजार के गहने अम्मा के पास रह जाएं देख लेना इनी के बल पर वग कुमत का विवा मुरारी पंडित के घर करेंगी उमानात इतनी बड़ी रकम को इतनी असानी से नहीं छोड़ सकता वे कपट नीती में कुसल है कोई कोसल रज कर माता से सारे गहने ले अस वक्त तक कुमत के विवा की चर्चा करके फूल मती को भड़का ना उचित नहीं कामतानात ने सीर हिला कर कहा भई मैं इन चालों को पसंद नहीं करता उमानात ने खिशिया कर कहा गहने दस हजार से कम के न होंगे कामतानात एविचलि स्वर में बोले कितने के ही हूँ मैं अनीती में हाथ नहीं डालना चाहता तो आप अलग बैठिये हाँ बीच में भांजी नहीं मारियेगा मैं अलग रहूंगा और तुम सीता मैं भी अलग रहूंगा लेकिन जब दयानात से यही प्रसंद किया गया तो वह उमानात से सहयोग करने को तयार हो गया दस हजार में डाई हजार तो उसके होंगे ही इतनी बड़ी रकम के लिए यदि कुछ कोसल भी करना पड़े तो छम्म्य है फूल मती रात का भोजन करके लेटी थी कि उमा और दया उसके पाथ जाकर बैठ गए दोनों ऐसा मूँ बनाए हुए थे मानो कोई भादी भी पत्ती आ पड़ी है फूल मती ने ससंख होकर पूछा तुम दोनों घवडाई हुए मालुम होते हो उमा ने सिर्ख खुजलाते हुए कहा समा चार पत्रों में लेख लिखना बड़े जोखिम का काम है अमा कितना ही बच का लिखो लेकिन कहीं न कहीं पकड़ हो ही जाती है दयानात ने एक लेख लिखा था उस पर पांच हजार की जमानत मांगी गई है अगर कल तक जमानत न जमा कर दी गई तो गिरफतार हो जाएंगे और दस साल की सजा ठुक जाएगी फूल मती ने सिर्पीट कर कहा तो ऐसी बातें क्यों लिखते हो बेटा जानते नहीं हो आज कल हमारे आदिन आए हुए हैं जमानत किसी तरह टल नहीं सकती दयानात ने अपरादी भाव से उत्तर दिया मैंने तो अम्मा ऐसी कोई बात नहीं लिखी थी लेकिन किस्मत को क्या करूँ हाकिम जिला इतना कड़ा है कि जरा भी रियायत नहीं करता मैंने जितनी दोड़ धूप हो सकती थी वैसब कर ली तो तुमने कामता से रुपए का परबंद करने को नहीं कहा उमा ने मुह बनाया उनका सहभाव तो तुम जानती हो अम्मा उन्हें रुपए प्राणों से प्यारे हैं उन्हें चाहे काला पानी ही हो जाए वो एक पाई न देंगे दयानात ने समर्थन किया मैंने तो उनसे इसका जिक्र ही नहीं किया फूल मती ने चरपाई से उड़ते हुए कहा चलो मैं कहती हूँ देगा कैसे नहीं रुपए इसी दिन के लिए होते हैं कि गार कर रखने के लिए उमानात ने माता को रोक कर कहा नहीं अमा उनसे कुछ न कहो रुपए तो ना देंगे उल्टे और हाय हाय मचाएंगे उनको अपनी नौकरी की खेरियत मनानी है इन्हें घर में रहने भी न देंगे अब सरों में जाकर खबर दे दें तो आज चले नहीं फूल मती ने लाचार होकर कहा तो फिर जमानत का क्या परबंद करोगे मेरे पास तो कुछ नहीं है हाँ मेरे गहने हैं इन्हें ले जाओ कहीं गिरो रख कर जमानत दे दो और आज से कान पकड़ो की किसी पत्र में एक सब्स भी न लिखोगे दयानात कानों पर हाथ रख कर बोला या तो नहीं हो सकता अमा कि तुम्हारे जेवर लेकर मैं अपनी जान बचाऊं दस पांच साल की कैद ही तो होगी जेल लूँगा यहीं बैठा बैठा क्या कर रहा हूं फूल मती चाती पीटते हुए बोली कैसी बाते मुँ से निकालते हो बेटा मेरे जीते जी तुम्हे कौन गिरफतार कर सकता है उसका मुझ जुलस दूँगी गहने इसी दिन के लिए हैं या और किसी दिन के लिए जब तुम्हीं न रहोगे तो गहने लेकर क्या आग में जोकूंगी उसने पिटारी लाकर उसके सामने रख दी तया ने उमा की और जैसे फर्यात की आँखों से देखा और बोला आपकी क्या राय है भाई साहब इसी मारे में कहता था अमा को जताने की जरूरत नहीं जेल ही तो हो जाती या और कुछ उमा ने जैसे सिफारस करते हुए कहा या कैसे हो सकता था कि इतनी बड़ी वारदात हो जाती और अमा को खवर न होती मुझे यह नहीं हो सकता था कि सुनकर पेट में डाल लेता मगर अब करना क्या चाहिए यह मैं खुद निर्ने नहीं कर सकता न तो यही अच्छा लगता है कि तुम जेल जाओ और नहीं अच्छा लगता है कि अमा के गहने गिरो रखे जाएं फूल मती ने वेतित कंट से पूछा क्या तुम समझते हो मुझे गहने तुम से ज़्यादा प्यारे हैं मैं तो अपने प्रांट तक तुम्हारे उपर नियोच्छावर कर दू गहनों की विसात ही क्या है दया ने दृड़ता से कहा अमा तुम्हारे गहने तो न लूँगा चाहे मुझ पर कुछ ही क्यों न आपड़े जब आज तक तुम्हारी कुछ सेवा न कर सका तो किस मुझे तुम्हारे गहने उठा ले जाऊ मुझ जैसे कपूट को तो तुम्हारी कोक से जनम ही न लेना चाहिए था सदा तुम्हे कष्ट देता रहा फूल मती ने भी उतनी ही दृटता से कहा तुम अगर यो न लोगे तो मैं खुच जाकर इने गिरो रख दूँगी और हाकिम जिला के पाजा कर जमानत जमा करा आऊंगी अगर इच्चा हो तो ये पर इच्चा भी ले लो आँखें बंद हो जाने के बाद क्या होगा भगवान जाने लेकिन जब तक जीती हूँ तुम्हारी और कोई दिर्ची आँखों से नहीं देख सकता उमानात ने मानो माता पर ऐसान लग कर कहा अब तो हमारे लिए कोई रास्ता नहीं रहा दियानात क्या हरज है ले लो मगर याद रखो यह हाथ में रुपए आ जाएं गैने छुडाने पड़ेंगे सच कहते हैं मातरत तो दिर्ग तपश्या है माता के सिवा इतना सने और कौन कर सकता है हम बड़े अभागे हैं कि माता के परती जितनी सरद्दा रखनी चाहिए उसका शतांस भी नहीं रखते दोनों ने जैसे बड़े धर्म संकट में पड़कर गैनों की पिटारी समाली और चलते बने माता वात्सल्य भरी आँखों से उनकी ओर देख रही थी और उसकी संपून आत्मा का सिर्वाद जैसे उने अपने गोद में समेट लेने के लिए वैकुल हो रहा था आज कई महिने के बाद उनके भग्न मात्र हिर्दै को अपना सर्वस अरपन करके जैसे आनंद की विभूती मिली उसकी स्वामिनी कलपना इसी त्याग के लिए इसी आत्म समर्पन के लिए जैसे कोई मार ढूरती रहती थी अधिकार या लोब या ममतक की वहां गन तक न थी त्याग ही उसका आनंद और त्याग ही उसका अधिकार है आज अपना खोया हुआ अधिकार पाकर सिर्जी हुई परतिमा पर अपने प्राणों को भेट करके वनिहाल हो गई तीन महीने और गुजर गई, मा के गहनों पर हाथ साप करके चारों भाई उसकी दिल जोई करने लगे थे अपनी इस्तियों को भी समझाते रहते थे कि उसका दिल न दुखाए अगर थोड़े सिष्टा चार से उसकी आत्मा को सांती मिलती है तो इसमें क्या हानी है चारों करते अपने मन की परमाता से सला ले लेते या ऐसा जाल फैलाते कि वह सरला उनकी बातों में आ जाती और हरेक काम में सहमत हो जाती बाग का बेचना उसे बहुत बुरा लगता था लेकिन चारों ने ऐसी माया रची कि वह उसे बेचने पर राजी हो गई किन्तु कुमुत के विवा के विशय में मत्यक के ना हो सका मापंडित मुरारी लाल पर जमी हुई थी लड़के दीन द्याल पर अड़े हुए थे एक दिन आपस में कल्य हो गई फूल मती ने कहा माबाप की कमाई में बेटी का भी हिस्सा है तो मैं 16,000 का एक बाद मिला 25,000 का एक मकान 20,000 नगद में क्या 5,000 भी कुमुत का हिस्सा नहीं है कामता ने नमरता से कहा अम्मा कुमुत आपकी लड़की है तो हमारी बहिन है आप 2-4 साल में प्रस्तान कर जाएंगी पर हमारा और उसका बहुत दिनों तक संबंद रहेगा तब यथा सकती कोई ऐसी बात न करेंगे जिससे उसका मंगल हो लेकिन हिस्से की बात कहती हो तो कुमुत का हिस्सा कुछ नहीं दादा जीवित थे तब और बात थी वह उसके विवा में जितना चाहते खर्च करते कोई उनका हाथ न पकड़ सकता था लेकिन अब तो हमें एक एक पैसे की किफायत करनी पड़ेगी जो काम एक हजार में हो जाए उसके लिए पांच हजार खर्च करना कहां की बुद्धी मानी है उमारनाथ ने सुधारा पांच हजार क्यों दस हजार कहिए कामता ने भवें सिकोड कर कहा नहीं मैं पांच हजार ही कहूंगा एक विवा में पांच हजार खर्च करने की हमारी हैसियत नहीं है फूल मती ने जित पकड़ कर कहा विवाद तो मुरारीलाल के पुत्र से ही होगा चाहे पांच हजार खर्चों चाहे दस हजार मेरे पती की कमाई है मैंने मर मर कर जोड़ा है अपनी इच्छा से खर्च करूंगी तुमें ने मेरी कोक्ट से नहीं जन्म लिया है कुमत भी उसी कोक से आई है मेरी आखों में तुम सब बराबर हो मैं किसी से कुछ मांगती नहीं तुम बैठे तमासा देखो मैं सब कुछ कर लूँगी 20,000 में 5000 कुमत का है कामतानात को अब कड़वे सत्य की सरंड लेने के सिवाए और कोई मार्क न रहा बोला अम्मा तुम बर्बस बात बढ़ाती हो जिन रुपें को तुम अपना समझती हो वो तुम्हारे नहीं हैं हमारे हैं तुम हमारी अनमती के बिना उनमें से कुछ नहीं खर्च कर सकती खूल मती को जैसे सर अपने डस लिया क्या कहा? फिर तो कहना मैं अपने ही संचे रुपए अपनी इच्छा से नहीं खर्च कर सकती वह रुपए तुम्हारे नहीं रहे हमारे हो गए तुम्हारे होंगे लेकिन मेरे मरने के पीछे नहीं दादा के मरते ही हमारे हो गए उमानात ने बेहयाई से कहा अम्मा कानून काईदा तो जानती नहीं नाहक उलस्ती है फूल मती क्रोध विहलो कर बोली भाड में जाए तुम्हारा कानून मैं ऐसे कानून को नहीं मानती तुम्हारे दादा ऐसे कोई बड़े धन्ना सेट नह थे मैंने ही पेट और तन काट कर ये ग्रिस्ती जोड़ी है नहीं आज बैटने को छान नहीं मिलती मेरे जीते जी तुम मेरे रुपए नहीं छू सकते मैंने तीन भाईयों के विवाह में दस-दस हजार खर्च किये हैं वही मैं कुमुत के विवाह में भी खर्च करूँगी कामतानात पी गरम पड़ा आपको कुछ भी खर्च करने का अधिकार नहीं है उमानात ने बड़े भाई को डाटा आप खाम कहां अम्मा के मून लगते हैं भाई साब मुरादी लाल को पत्र लिग दीजे कि तुम्हारे यहां कुमुत का विवाह न होगा बच छुट्टी हुई यह काईदा कानून तो जानती नहीं वेट की बहस करती है फूल मती ने संयमित स्वर में कहा अच्छा क्या कानून है जरा मैं भी सुनू उमाने निरे भाई से कहा कानून यही है कि बाप के मरने के बाद जायदाद बेटों की हो जाती है मा का हक केवल रोटी कपड़े का है फूल मती ने तरब कर पूछा किसने यह कानून बनाया है उमा सांत स्थिर्थ स्वर में बोला हमारे रिसियों ने महराज मनूने और किसने फूल मती एक छंड अवाक रहकर आहत कंट से बोली तो इस घर में मैं तुम्हारी टुकडों पर पड़ी हुई हूँ उमानाथ ने नया धीस की निर्ममता से कहा तुम जैसा समझो फूल मती की संपूर आत्मा मानो इस वज्रपास से चीतकार करने लगी उसके मुक से जलती हुई चिंगारियों की भाती ये सब निकल पड़े मैंने घर बनवाया मैंने संपत्ती जोड़ी मैंने तुम्हें जन्म दिया पाला और आज मैं इस घर में गैर हूँ मनु का यही कानून है और तुम उसी कानून पर चलना चाहते हो अच्छी बात है अपना घर द्वार लो मुझे तुम्हारी आसरिता बन कर रहना से विकार नहीं इस से कहीं अच्छा है कि मैं मर जाओ वारे अंधेर मैंने पेड लगाया और मैं उसकी चाह में खड़ी नहीं हो सकती अगर यही कानून है तो इसमें आग लग जाए चारो यूवकों पर माता के इस क्रोद और आतंग का कोई असर ना हुआ कानून का फौलादी कवच उनकी रक्षा कर रहा था इन कांटों का उन पर क्या असर हो सकता था जरा देर में फूल मती उठकर चली गई आज जीवन में पहली बार उसका वातसल्य भग्न मातरत्व अभिशाब बनकर उससे धिकारने लगा जिस मातरत्व को उसने जीवन की विभूती समझा था जिसके चड़नों पर वह सदेव अपनी समस्थ अविलासाओं और कामनाओं को अर्पित करके अपने को धन्य मानती थी वही मातरत्व आज उसे अगनी कुंड सा जान पड़ा जिसमें उसका जीवन जलकर भस्म हो रहा था संद्या हो गई थी द्वार पर नीम का व्रेक्ट सिर जुकाय निस्तब खड़ा था मानो संसार की गती पर छुब्ध हो रहा हो अस्तान चलकी और परकास और जीवन का देवता फूलमती के मतरत्व की ही भांती अपनी चिता में जल रहा था फूलमती अपने कमरे में जाकर लेटी तो उसे मालुम हुआ उसकी कमर तूट गई है पती के मरते ही लड़के उसके सत्रू हो जाएंगे उसको सुपन में भी गुमान ना था जिन लड़कों को उसने हिर्दे रक्त पिला पिला कर पाला वही आज उसके हिर्दे पर यूँ आगात कर रहे हैं अब वे घर उसे कांटों की सेज हो रहा था जहां उसकी कुछ कदर नहीं, कुछ गिंती नहीं, वहां अनातों की भांती पड़ी रोटियां खाए, या उसकी अभिमानी प्रकृति के लिए असे था, पर उपाई ही क्या था, वह लड़कों से अलग होकर रहे भी तो, ना किसकी कटेगी, संसार उसे थूके तो क्या, और ल पाल रही है, जिने उसने हमेशा नीज समझा, वही उस पर हसेंगे, नहीं वह अपमान इस अनादर से कहीं ज़्यादा हिर्दय विदारक था, अब अपना और घर का परदा धंका रखने में ही कुसल है, हाँ अब उसे अपने को नई प्रिस्थितियों के अनकूल बनाना इस वर की यही इच्छा है, अपने बेटों की बातें और लातें, गैरों की बातों और लातों की अप्यक्चा फिर भी गनीमत है, वह बड़ी देर तक मूढ धापे अपनी दसा पर रोती रही, सारी रात इसी आतम वेतना में कट गई, सरत का परभात डरता डरता, उसा की ग अंसिक परवर्तन हो चुका था, सारा घर सो रहा था, वह आंगन में ज़ाडू लगा रही थी, रात की ओस में भीगी हुई पक्की जमीन उसके नंगे पैरों में काटों की तरह चुप रही थी, पंडिच जी उसे कभी इतने सवेरे उठने न देते थे, सीथ उसके लिए ब लगी, कुछ देर में लड़के जागे, बहुएं उठी, सभी ने बुढिया को सर्दी से सुकुड़े हुए काम करते देखा, पर किसी ने यह नहीं कहा कि अम्मा क्यों हलकान होती हो, सायद सब के सब बुढिया के इस मान मर्दन पर प्रसंद थे, आज से फूल मती का यही नियम हो गया कि जी तोड़कर घर का काम करना और अंतरंग नीती से अलग रहना, उसके मुख पर जो एक आत्म गौरव जलकता रहता था, उसकी जगह अब गहरी वेदना चाही हुई नजर आती थी, जहां बिजली जलती थी, वहां अब तेल का दिया टिम्टिमा रहा था, जिसे बुझा देने के लिए हवा का एक हलका सा जोंका काफी है, मुरारी लाल को इंकारी पत्र लिखने की बात पक्की हो चुकी थी, दूसरे दिन पत्र लिख दिया गया, दिन द्याल से कुमत का विवा निश्चित हो गया, दिन द्याल की उम्र 40 से कुछ अधिक थी, मर्य फूलमती के दिल पर क्या गुजर रही थी इसे कौन जान सकता है पर चारो भाई बहुत प्रसंद थे मानो उनके हिर्दय का काटा निकल गया हूँ मुचे कुल की कन्या मुँ कैसे खोलती भागे में सुक भोगना लिखा होगा सुक भोगेगी दुख भोगना लिखा होगा दुख जहलेगी हरी इच्छा बेकसों का अंतिम अवलंब है घर वालों ने जिससे विवा कर दिया उसमें हजार एब हों तो भी वह उसका उपास्य उसका स्वामी है परती रोद उसकी कल्पना से परे था फूल मती ने किसी काम में दखल न दिया कुमुत को क्या दिया गया महमानों का कैसा सतकार किया गया किसके यहां से निवते में क्या आया किसी बात से भी उसे सरोकात न था उससे कोई सला भी ले गई तो यही था बेटा तुम लोग जो करते हो अच्छा ही करते हो मुझसे क्या पूछते हो जब कुमुत के लिए दुआरबड लोली आ गई और कुमुत मा के गले लिपट कर रोने लगी तो वो बेटी को अपनी कोठरी में ले गई और जो कुछ सो पचास रुपए और दो चार मामूली गहने उसके पास बच रहे थे बेटी के अंचल में डाल कर बोली पहनों की बात किसी से न कही थी लड़कों ने उसके साथ जो कपट वैवार किया था इसे चाहे वो अब तक न समझी हो लेकिन इतना जानती थी कि गहने फिर न मिलेंगे और मनो मालिन या पढ़ने के सिवाए कुछ हाथ न लगेगा लेकिन इस अवसर पर उसे अपनी सफाई देने की जरूरत मालूम हुई कुमुद या भाव मन में लेकर जाए कि अम्मा ने अपने गहने बहुओं के लिए रख छोड़े इसे वह किसी तरह न सह सकती थी इसलिए वह अपनी कोठरी में ले गई थी लेकिन कुमुद को पहले ही इस कोसल की टोह मिल चुकी थी उसने गहने और रुपए अंचल से निकाल कर माता के चड़नों पर रख दिये और बोली अम्मा मेरे लिए तुम्हारा आसिरवात लाखों रुपएं के बराबर है तुम इन चीजों को अपने पास रखो ना जाने अभी तुमें किन विपत्तियों का सामना करना पड़े फूल मती कुछ कहना ही चाहती थी कि उमानात ने आकर कहा का कर रही है कुमुद चल जल्दी कर साइट तली जाती है वह लोग हाय हाय कर रहे है फिर तो दो चार महिने में आएगी ही जो कुछ लेना देना हो ले लेना फूल मती के घाव पर जैसे मनों निमक पड़ गया बोली मेरे पास अब क्या है भाईया जो मैं इसे दूंगी जाओ बेटी भगवान तुम्हारा सोहाग अमर करे उमद विदा हो गई फूल मती पचार खाकर गिर पड़ी जीवन की अंतिम लालसा नश्ट हो गई एक साल बीद गया फूल मती का कमरा घर के सब कमरों में बड़ा और हवादार था कई महिनों से उसने बड़ी बहु के लिए खाली कर दिया था और खुद एक छोटी सी कोटरी में रहने लगी थी जैसे कोई बिखारिन हो बेटों और भवों से अब उसे जला भी इसने न था वह अब घर की दासी थी घर के किसी प्राणी किसी वस्तू किसी प्रसंद से उसे प्रयोजन न था वह केवल इसलिए जीती थी कि मौत न आती थी सुख्या दुख का अब उसे लेश मात्र भी ग्यान न था उमा नात का उस धाले खुला मित्रों की दावत हुई नास तमासा हुआ दैया नात का प्रेस खुला फिर जलसा हुआ सीता नात को बजीफा मिला कामतानाट टाइफाइड में महीने भर विमार रहा और मर कर उठा दैया नात ने अब की अपने पत्र का परचार बढ़ाने के लिए वास्तों में एक आपत्ती जनक लेख लिखा और छे महने की सजा पाई उमा नात ने एक फोज़दारी के मामले में रिस्वत लेकर गलत रिपोर्ट लिखी और उसकी सनद छीन ली गई पर फूल मती के चहरे पर रंज की परचाई तक न पड़ी उसके जीवन में अब कोई आसा कोई दिल्चस्पी कोई चिंता न थी बस पसूं की तरह काम करना और खाना यही उसकी जिंदगी के दो काम थे जानवर मादने से काम करता है पर खाता है मन से फूल मती बे कहे काम करती थी पर खाती थी विस्ट के कौर की तरह महीनों सिर में तेल न पड़ता महीनों कपड़े न धुलते कुछ परवा नहीं वह चेतना सुन्य हो गई थी सावन की जड़ी लगी हुई थी मलेरिया फैल रहा था आकास में मट्याले बादल थे जमीन पर मट्याला पानी आद्रवायू सित जवर और स्वास का वित्रण करती फिरती थी घर की महरी बिमार पड़ गई फूल मती ने घर के सारे बरतन माजे पानी में भीग भीग कर सारा काम किया फिर आग जलाई और चूले पर पत्रहिलियां चड़ा दी लड़कों को समय पर भोजन तो मिलना ही चाहिए सासा उसे याद आया कामतानात नल का पानी नहीं पीते उसी वर्सा में गंगा जलाने चली कामतानात ने पलंग पर लेटे लेटे कहा रहने दो अम्मा मैं पानी भर लाऊंगा आज महरी खूब बैठी रही फूल मती ने मट्याले आकास की और देख कर कहा तुम भीग जाओगे बेटा सर्दी हो जाएगी कामतानात बोले तुम भी तो भीग रही हो कहीं बिमार न पढ़ जाओ फूल मती निर्मम भाव से बोली मैं बिमार न पढ़ूंगी मुझे भगवान ने अमर कर दिया है उमानात भी वहीं बैठा था उसके औसधाले में कुछ आमदनी न होती थी इसलिए बहुत चिंतित रहता था भाई भावज की मुह देखी करता रहता था बोला जाने भी दो भाईया बहुत दिन बहुँँँपर राज कर चुकी हैं उसका प्राश्चित तो करने दो गंगा बड़ी हुई थी जैसे समुंद्र हो छितित सामने के कूल से मिला हुआ था किनारे के विरक्चों की केवल फुनगिया पानी के उपर रह गई थी घाट उपर तक पानी में डूब गए थे फूल मती कलसा लिये नीचे उतरी पानी भरा और उपर जा रही थी कि पाउं फिसला समल न सकी पानी में गिर पड़ी पल भर हाथ पाउं चलाए फिर लहरें उसे नीचे खीच ले गई किनारे पर दो चार पंडे चिलाए अरे दोड़ो बुढिया डूबी जाती है दो चार आदमी दोड़े भी लेकिन फूल मती लहरों में समा गई थी उन बल खाती हुई लहरों में जिने देख कर हिरदय काँ पूठता था एक ने पूछा ये बुढिया कौन थी अरे वही पंडित अयोध्यानात की विध्वा है अयोध्यानात तो बड़े आदमी थे हाँ थे तो पर इसके भाग्य में ठोकर खाना लिखा था उनके तो कई लड़के बड़े बड़े हैं और सब कमाते हैं हाँ सब हैं भाई मगर भाग्य भी तो कोई वस्तू है धन्यवाद